जय हिंद, नमस्कार साथियों, कैसे हो आप? आशा करते हैं आप सभी लोग ठीक होंगे। स्वागत है आपका अपने YouTube channel NITESH GK STUDY IQ पर। आज का टॉपिक हमारा सामान्य ज्ञान से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। यदि आप इनमें से किसी प्रश्न का उत्तर पहले से जानते हैं तो कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल न भूलें। वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि इस वीडियो में हम जो भी प्रश्न देखेंगे वो आने वाली सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखें। वीडियो के लास्ट में एक प्रश्न है जिसका जवाब आपको कमेंट करके बताना है। तो अब बिना वक्त गवाए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। ललित कला अकादमी किसके संवर्धन के लिए समर्पित है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, ललित कला के लिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, पंजाब में भक्ति आंदोलन के अग्रदूत कौन थे? तो इसका सही आंसर होगा आपका option number A, Nanak. Next question आपका, निम्नलिखित में से किसकी स्थापना ज्योतिबा फुले ने की थी? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, सत्यशोधक समाज की। मतलब सत्यशोधक समाज की स्थापना ज्योतिबा फुले ने की थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, विश्व की सबसे लंबी रेल लाइन किन शहरों को जोड़ती है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, लेनिनग्राड तथा व्लादिवोस्टोक को। मतलब विश्व की जो सबसे लंबी रेल लाइन है वह लेनिनग्राड तथा व्लादिवोस्टोक को जोड़ती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, पर्यावरण के अनुकूल होने के कारण निम्न में से किसे श्वेत कोला के नाम से जाना जाता है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, जल विद्युत को। मतलब पर्यावरण के अनुकूल होने के कारण जल विद्युत को श्वेत कोला के नाम से जाना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, विश्व की सभी नदियों में किसकी संभावित जल विद्युत क्षमता अधिकतम है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, कांगो नदी की। मतलब विश्व की सभी नदियों में कांगो नदी की संभावित जल विद्युत क्षमता अधिकतम है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, जर्मनी के मुख्य मार्ग हाईवे सड़क नेटवर्क को क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, ऑटोबान कहते हैं। मतलब जर्मनी के मुख्य मार्ग हाईवे सड़क को, हाईवे सड़क नेटवर्क को ऑटोबान कहते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, जाम्बिया की राजधानी बांजुल का प्राचीन नाम क्या है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, बाथर्स्ट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, नॉर्वे की राजधानी ओस्लो का प्राचीन नाम क्या है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, क्रिस्टीना। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, तुर्की की राजधानी अंकारा का प्राचीन नाम क्या है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, अंगोरा। मतलब तुर्की की राजधानी अंकारा का प्राचीन नाम अंगोरा है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित देशों में से किसे झीलों की वाटिका कहा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, फिनलैंड देश को। मतलब फिनलैंड देश को झीलों की वाटिका कहा जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, किस देश को उगते हुए सूर्य की भूमि कहा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, जापान देश को। मतलब जापान देश को उगते हुए सूर्य की भूमि कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, अफ्रीका महाद्वीप में सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश कौन सा है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी नाइजीरिया देश। मतलब अफ्रीका महाद्वीप में सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश नाइजीरिया देश है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, जनसंख्या का सबसे कम भार कहाँ पाया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी ओशनिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, जनसंख्या का सर्वाधिक भार कहाँ पाया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए एशिया में। मतलब जनसंख्या का सर्वाधिक भार एशिया महाद्वीप में पाया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित में से कौन नाइजीरिया के मूल निवासी हैं? इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए हौसा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति नील नदी की घाटी क्षेत्र में निवास करती है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी फेल्हा जनजाति। मतलब जो फेल्हा जनजाति है वह नील नदी की घाटी क्षेत्र में निवास करती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, भारत के संविधान का भाग तीन का संबंध किससे है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी मूल अधिकारों से। मतलब भारत के संविधान का जो भाग तीन है उसका संबंध मूल अधिकारों से है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, विश्व में सबसे अधिक लुगदी का उत्पादन कहाँ होता है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी कनाडा देश में। मतलब विश्व में सबसे अधिक लुगदी का उत्पादन कनाडा देश में होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, वर्तमान समय में सूती वस्त्र के उत्पादन में विश्व में प्रथम स्थान किस देश का है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी चीन देश का। मतलब वर्तमान समय में सूती वस्त्र के उत्पादन में विश्व में प्रथम स्थान चीन देश का है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित में से किस नगर को चीन का मैनचेस्टर कहा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए शंघाई नगर को। मतलब शंघाई नगर है जो चीन का, उसे चीन का मैनचेस्टर कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, ट्रांस कैनेडियन हाईवे जोड़ती है? तो इसका सही आंसर होगा आपका option number C Saint John city से वैंकूवर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित में से किसने तंजौर में बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण कराया था? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी राज राजा प्रथम ने। मतलब तंजौर में बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण राज राजा प्रथम ने कराया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, कौन सी विश्व की सर्वाधिक गहरी झील है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए बैकाल झील। मतलब बैकाल झील विश्व की सर्वाधिक गहरी झील है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, भारत की फिल्म और टेलीविजन संस्थान कहाँ स्थित हैं? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए पुणे में। मतलब भारत की फिल्म और टेलीविजन संस्थान पुणे में स्थित हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ पिचासी ईस्वी में। मतलब इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय की स्थापना उन्नीस सौ पिचासी ईस्वी में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक मान्यता प्राप्त काल क्या है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी लगभग पच्चीस सौ ईसा पूर्व से सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व तक। मतलब हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक मान्यता प्राप्त काल पच्चीस सौ ईसा पूर्व से सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व तक है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह कहां से प्रारंभ हुआ? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी मेरठ से। मतलब अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह मेरठ से प्रारंभ हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका मूल अधिकारों को सर्वप्रथम किस देश में संवैधानिक मान्यता प्रदान की गई? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी संयुक्त राज्य अमेरिका में। मतलब मूल अधिकारों को सर्वप्रथम संयुक्त राज्य अमेरिका देश में संवैधानिक मान्यता प्रदान की गई थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका गजनी का वह प्रथम शासक कौन था जो खलीफाओं से सुल्तान की उपाधि धारक ग्रहण कर सुल्तान कहलाने वाला प्रथम शासक बना? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी महमूद गजनवी। मतलब गजन मतलब महमूद गजनवी गजनी का वह प्रथम शासक था जो खलीफाओं से सुल्तान की उपाधि धारण ग्रहण कर सुल्तान कहलाने वाला प्रथम शासक बना था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका त्रिपिटक किस धर्म के ग्रंथ है? इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी बौद्ध धर्म के। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका महात्मा गांधी ने सत्याग्रह क्रियाविधि सबसे पहले कहां प्रयुक्त की थी? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी चंपारण में। मतलब महात्मा गांधी ने सत्याग्रह क्रियाविधि सबसे पहले चंपारण में प्रयुक्त की थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका लाल चेर के नाम से प्रसिद्ध वह चेर शासक कौन था जिसने कड़गी पत्नी के मंदिर का निर्माण कराया था? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी सेन गुट्टवन। मतलब लाल चेर के नाम से प्रसिद्ध सेन गुट्टवन वह चेर शासक था जिसने कड़गी पत्नी के मंदिर का निर्माण कराया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका भारतीय संसद के कितने सदन हैं? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी दो। भारतीय संसद के दो सदन हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका सर्वाधिक लवणता किस सागर में पाई जाती है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए मृत सागर में। सर्वाधिक लवणता मृत सागर में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका खारे पानी की दृष्टि से जो समुद्र अन्य तीनों से भिन्न है वह है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी मृत सागर। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जो प्रवाल भित्ति समुद्री तट से कुछ दूर हटकर बनी होती है वह क्या कहलाती है? तो, तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी अवरोधक प्रवाल भित्ति। मतलब जो प्रवाल भित्ति समुद्री तट से कुछ दूर हटकर बनी होती है वह अवरोधक प्रवाल भित्ति कहलाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका किस प्रवाल भित्ति का आकार घोड़े के नाल या मुद्रिका के समान होता है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी एटाल का। मतलब एटाल प्रवाल भित्ति का आकार घोड़े के नाल या मुद्रिका के समान होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका तटीय प्रवाल भित्ति एवं स्थलखंड के बीच विकसित होने वाले लैगून को क्या कहा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा आपका option number D boat channel कहा जाता है। मतलब तटीय प्रवाल भित्ति एवं स्थलखंड के बीच विकसित होने वाले लैगून को बोट चैनल कहा जाता है।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, समस्त पृथ्वी के क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत भाग जल से आच्छादित है? तो, तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी इकहत्तर प्रतिशत। मतलब समस्त पृथ्वी के क्षेत्रफल का इकहत्तर प्रतिशत भाग जल से आच्छादित है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, उत्तरी गोलार्ध में जलमंडल का विस्तार का प्रतिशत कितना है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी साठ पॉइंट सात प्रतिशत। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, निम्न में से किसे हिंदी खड़ी बोली का जनक कहा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए अमीर खुसरो को। मतलब अमीर खुसरो को हिंदी खड़ी बोली का जनक कहा जाता है। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, अंगकोरवाट मंदिर समूह किस देश में स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी कंबोडिया देश में। मतलब अंगकोरवाट मंदिर समूह कंबोडिया देश में स्थित है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, भारतीय सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी देहरादून में। मतलब भारतीय सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय देहरादून में स्थित है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित में से कौन सी अकादमी भारत में नृत्य, नाटक तथा संगीत के विकास को प्रोत्साहन देने के लिए उत्तरदायी है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए संगीत अकादमी। मतलब संगीत अकादमी भारत में नृत्य, नाटक तथा संगीत के विकास को प्रोत्साहन देने के लिए उत्तरदायी है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, वह पुर्तगाली कौन था जिसने गोवा पर अधिकार किया था? तो इसका सही आंसर होगा आपका option number B Alfonso de Albuquerque. मतलब अल्फांसी डी अल्बुकर्क वह पुर्तगाली था जिसने गोवा पर अधिकार किया था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, भारतीय इतिहास में वर्ष अठारह सौ पिचासी ईस्वी क्यों प्रसिद्ध है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए प्लासी के युद्ध के कारण। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, आधुनिक भारतीय इतिहास में गोकुलदास तेजपाल संस्कृत महाविद्यालय क्यों प्रसिद्ध है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन यहीं हुआ था। मतलब आधुनिक भारतीय इतिहास में गोकुलदास तेजपाल संस्कृत महाविद्यालय इसलिए प्रसिद्ध है क्योंकि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन यहीं हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, अठारह सौ पिचासी से उन्नीस सौ पांच के काल के भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में उदारवादी नेताओं का प्रभुत्व था, उनके आंदोलन का मुख्य ढंग क्या था? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी संवैधानिक आंदोलन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, संसद के किस सदन को प्रतिनिधि सभा भी कहा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए लोकसभा को। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, पूर्व वैदिक या ऋग्वैदिक संस्कृति का काल किसे माना जाता है? इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए पंद्रह सौ ईसा पूर्व से एक हजार ईसा पूर्व तक। मतलब पूर्व वैदिक या ऋग्वैदिक संस्कृति का काल पंद्रह सौ ईसा पूर्व से एक हजार ईसा पूर्व तक माना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, उत्तर वैदिक संस्कृति का काल किसे माना जाता है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी 1000 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व तक। मतलब उत्तर वैदिक संस्कृति का काल 1000 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व तक माना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, भक्ति आंदोलन को दक्षिण भारत से लाकर उत्तर भारत तक प्रचारित करने का श्रेय किसे दिया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी रामानंद को। मतलब भक्ति आंदोलन को दक्षिण भारत से लाकर उत्तर भारत तक प्रचारित करने का श्रेय रामानंद को दिया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित में से सम्राट अशोक की भय पत्नी कौन थी जिसने उसको प्रभावित किया था? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी कारुवाकी। मतलब कारुवाकी सम्राट अशोक की भय पत्नी थी जिसने उसको प्रभावित किया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली बैठक किस शहर में हुई थी? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए बंबई में। मतलब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली बैठक बंबई शहर में हुई थी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, लघु उद्योगों पर निम्नलिखित औद्योगिक नीतियों में से किस नीति प्रस्ताव में अधिक जोर दिया था? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी 1977 की औद्योगिक नीति में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, भारत की कुल भूमि का कितना प्रतिशत कृषि कार्यों में संलग्न है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए बावन पॉइंट सात प्रतिशत। मतलब भारत की कुल भूमि का बावन पॉइंट सात प्रतिशत कृषि कार्यों में संलग्न है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, भारत की लगभग कितनी प्रतिशत कार्यकारी आबादी कृषि कार्यों में संलग्न है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए अड़तालीस पॉइंट नौ प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, वर्तमान में भारत के सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी में कृषि क्षेत्र का योगदान कितना है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए तेरह पॉइंट नौ प्रतिशत। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, प्लासी की लड़ाई सत्रह सौ सत्तावन में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किसने किया था? तो इसका सही आंसर होगा आपका option number A Robert Clive ने। मतलब प्लासी की लड़ाई सत्रह सौ सत्तावन में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व रॉबर्ट क्लाइव ने किया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, ब्रह्म समाज का उद्देश्य क्या था? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों। मतलब हिंदू धर्म की बुराइयों पर प्रहार करना और ऑप्शन बी एकेश्वरवाद का प्रचार करना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, किस सूफी ने खुद को अनल हक मैं ईश्वर हूं, अद्वैत मत के अहम ब्रह्मास्मि मैं ब्रह्मा हूं के समान घोषित किया, जिस कारण उसे फांसी पर लटका दिया गया? तो इसका सही आंसर होगा आपका option number B Mansur al Hallaj को। इसके बाद नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन आपका, महाराष्ट्र में भक्ति संप्रदाय निम्नलिखित में से किसकी शिक्षाओं द्वारा फैला था? तो इसका चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए संत तुकाराम, बी संत ज्ञानेश्वर, सी समर्थ गुरु रामदास, डी चैतन्य महाप्रभु। तो इसका जवाब आपको कमेंट करके बताना है। साथ ही चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आशा करते हैं दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद। साथ ही कमेंट करके ये जरूर बताएं इन प्रश्नों में से कितने प्रश्नों के जवाब आप पहले से जानते थे। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।